हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने चैनल के ऊपर एक बार फिर से। दोस्तों, ये वीडियो स्पेशल रहने वाली है B.Sc. Nursing के लिए। इस वीडियो में मैं आपको हर एक वो चीज़ बता दूँगा जो आपको जानकारी होनी चाहिए। कट ऑफ क्या रहती है, योग्यता क्या है, सब्जेक्ट क्या होने चाहिए, कितने मार्क्स होने चाहिए, क्या कोई पर्टिकुलर एग्जाम देना पड़ता है या फिर NEET के थ्रू ही इसमें एडमिशन हो जाता है, और क्या आपके 300 नंबर है तो क्या आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाएगा। इस वीडियो में इन सभी बातों के ऊपर डिस्कशन हम करने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले तो दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि NEET का एग्जाम आप देते हैं एमबीबीएस का अपना ड्रीम साकार करने के लिए, लेकिन दोस्तों आज के टाइम में कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि NEET के लिए आपको 600 के अराउंड नंबर चाहिए होते हैं एमबीबीएस में एडमिशन के लिए। अगर उतने आपको नंबर नहीं आ पाते हैं तो आप ड्रॉप के लिए जाते हैं, और ड्रॉप के लिए वही स्टूडेंट को जाना चाहिए दोस्तों जिनके 400 से 500 नंबर आते हैं, क्योंकि वही जो है 100 से 150 नंबर आगे इंक्रीज कर पाते हैं। अगर आपके नंबर 200, 300, 350 तक रह जाते हैं तो ड्रॉप आपको नुकसान भी दे सकता है, क्योंकि ड्रॉप आपको उसी कंडीशन लेना चाहिए तब आपके बेसिक्स बिल्कुल क्लियर क्लियर हो और आपको हर चीज़ जो है क्लियर हो। लेकिन दोस्तों अगर आपके कम नंबर आते हैं तो आप ड्रॉप से अच्छा है कि B.Sc. Nursing कर लें। जी हाँ दोस्तों, लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट है और यहाँ पर आपको जो है बहुत अच्छे स्कोप मिल जाते हैं, यानी कि B.Sc. Nursing कोर्स पूरा करते ही आपको अच्छी प्लेसमेंट मिल जाती है। गवर्नमेंट मिलने में अगर थोड़ा टाइम लगता है तो उससे पहले आप प्राइवेट में भी, प्राइवेट सेक्टर में भी अच्छा खासा पैसा यहाँ से अर्न कर सकते हैं। B.Sc. Nursing कोर्स पूरा होते ही आप जो है 40 से पचास हज़ार की नौकरी किसी भी अच्छे हॉस्पिटल के अंदर ले सकते हैं। और ये तो सिर्फ प्राइवेट की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट में लग जाते हैं तो पैसा ही पैसा है दोस्तों। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं योग्यता की बात करूं तो दो तरीके से आप B.Sc. Nursing कर सकते हैं। एक होता है NEET के थ्रू और एक होता है किसी पर्टिकुलर कॉलेज के अंदर एंट्रेंस टेस्ट देकर। बताएँगे इस वीडियो में डिटेल में। एक होता है सब्जेक्ट, आपके पास दोस्तों ट्वेल्थ क्लास तक मेडिकल होनी चाहिए और आपके जो है दोस्तों इंग्लिश और हिंदी में और कुल मिलाकर के पचपन परसेंट नंबर होने चाहिए। कुछ जगह आपकी मेडिकल होनी भी अनिवार्य नहीं है। मार्क्स क्या है दोस्तों, कट ऑफ में हम बात कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ऐसे कॉलेजेस बताता हूं जो आप NEET के थ्रू, NEET का एग्जाम दे करके उनकी कट ऑफ के अकॉर्डिंग जो है B.Sc. Nursing कर पाते हैं। कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाती स्टूडेंट्स, ये मत सोचिएगा, आपको लास्ट में बताऊंगा भी मैं, तो वीडियो को पूरी देखिएगा, जितनी ज़्यादा हो सके शेयर भी कर दीजिएगा। देखिएगा दोस्तों, Delhi university DU B.Sc. Nursing college है, NEET के थ्रू यहाँ पर आपका एडमिशन होता है, NEET का एग्जाम आपको देना है।
और यहाँ पर आपके जो है 400 के राउंड नंबर आ जाते हैं तो आपका जो है जनरल कैटेगरी में बात कर रहा हूँ तो आपका जो है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाता है। एक है Ahilya Bai college of nursing, ये ओनली फीमेल है दोस्तों, और यहाँ पर भी NEET के थ्रू आपका एडमिशन होता है। फिर है दोस्तों लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज, ये भी फीमेल के लिए है, यहाँ भी दोस्तों आपका NEET के थ्रू एडमिशन होगा। एक है Rajkumari Amrit Kaur college of nursing, only for female, ये भी बहुत अच्छा कॉलेज है दोस्तों, यहाँ पर भी कट ऑफ जो है तीन सौ चार सौ नंबर रहती है। फिर है Florence Nightingale college of nursing New Delhi के अंदर, ये भी फीमेल के लिए है दोस्तों। तो इन सभी कॉलेजेस के अंदर आपका NEET के थ्रू एडमिशन होता है। NEET की कट ऑफ दोस्तों जो काउंसलिंग होती है उसी के बिहाफ पर आपको जो है यहाँ पर एडमिशन होता है। कट ऑफ आपकी तीन सौ चार सौ जनरल कैटेगरी की होनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कुछ अन्य कॉलेज की, जैसे कि गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली है, उसके अंदर कुछ कॉलेज आते हैं दोस्तों, जैसे कि Lakshmi Bai Batra college of nursing, S T Stephen college of nursing, college of nursing VMMC, Safdarjung hospital only female के लिए है, school of nursing Hindu Rao hospital, college of nursing doctor Ram Manohar Lohia hospital only female, और एक है college of nursing Kasturba hospital. तो इनमें भी आप NEET के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। और दोस्तों ये जो है कुछ यूनिवर्सिटी हैं या फिर आप बोल सकते हैं दोस्तों इनके अंदर पर्टिकुलर एग्जाम होता है। NEET यहाँ पर जरूरी तो है, लेकिन सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स जैसे कि 145, 150 का राउंड। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या है, बीएचयू के अंदर Banaras Hindu university Varanasi UP India, ये जो है अपनी खुद की जो है काउंसलिंग करवाती है। आईजीआईएमएस है इंदिरा गांधी वाला जो पटना बिहार के अंदर, जिपमर पौंडीचेरी है, Maharashtra government and private nursing college है, गोवा बीएस नर्सिंग कॉलेज है, Uttar Pradesh government medical college Prayagraj Gorakhpur and Kannauj, Bhopal nursing college, Bhopal memorial hospital and research centre Bhopal Madhya Pradesh, both male and female. तो यहाँ पर जो है ये अपनी काउंसलिंग खुद करवाते हैं। और दोस्तों कुछ ऐसे कॉलेज भी होते हैं जो अपना एंट्रेंस एग्जाम लेते हैं, जिसके अंदर आपको हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वहां पर जो है आपको अपना जो है स्कोर करना होता है और उसी स्कोर के बिहाफ पर आपकी कट ऑफ लगती है। तो उसके लिए भी दोस्तों मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी जो है वो डेटा मेरे पास थोड़ा स्टिक नहीं है, एक दो दिन मैं रिसर्च कर रहा हूँ उसके ऊपर दोस्तों आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। अब दोस्तों कट ऑफ क्या रह सकती है तो मैं आपको बता देता हूँ। लास्ट ईयर की कट ऑफ मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। B.Sc Nursing की हम बात कर रहे हैं, एसटी कैटेगरी की बात करें तो 316 नंबर पर आपकी कट ऑफ गई थी। एससी कैटेगरी की बात की जाए दोस्तों तो तीन सौ तिरासी लास्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूँ। ईडब्ल्यूएस की बात की जाए तो चार सौ छप्पन पे कट ऑफ गई थी, ओबीसी में 460 और जनरल कैटेगरी में चार सौ अड़सठ। ये लास्ट ईयर की कट ऑफ है। अब की बार दोस्तों कट ऑफ जो है थोड़ी कम होने वाली है क्योंकि एग्जाम का लेवल भी अच्छा खासा आया है। साथ में दोस्तों ऐसा बोल रहे हैं कि फिजिक्स इजी देखने को मिली है, लेकिन दोस्तों जिसके तीन सौ चार सौ नंबर आते हैं उनके लिए फिजिक्स टफ ही होती है, चाहे वो आसान हो या कठिन हो, तो आपके जो है वो कोई मैटर नहीं करता। बाकी बायोलॉजी आपको पता ही है लेंथी आई है और डिफिकल्ट भी आई है और केमिस्ट्री भी थोड़ी डिफिकल्ट ही देखने को मिली है। तो अब की बार कम से कम B.Sc. Nursing के अंदर 20 नंबर आप कम मान के चलिएगा। और दोस्तों ये तो है गवर्नमेंट कॉलेज, अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं भी मिलता है तो भी आप प्राइवेट कॉलेज से भी B.Sc. Nursing कर लेते हैं तो भी आपकी प्लेसमेंट बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पक्की है। तो दोस्तों लड़के भी कर सकते हैं, लड़कियां भी कर सकती हैं, लेकिन लड़कियों के लिए यहाँ पर स्कोप थोड़े ज़्यादा होते हैं, सीटें थोड़ी ज़्यादा होती है, लड़कों के लिए कंपटीशन जो है वो यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जो है हर एक चीज़ वो कवर कर दी है जो आपको जानकारी चाहिए थी। बाकी फिर भी आपके कोई डाउट रह जाते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में छोड़ दीजिएगा, हम जो है आपको उनके बारे में बता देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.